कैसे हैं आप लोग और क्या हालचाल? मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा मतलब झकास चल रही होगी। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं acid base and salt, अम्ल क्षार एवं लवण के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन से कौन से क्वेश्चन आपके board Exam में पूछे जाएंगे, इन सभी क्वेश्चंस के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि अभी तक आप रासायनिक समीकरण एवं अभिक्रिया उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो उसके क्वेश्चन हमारी दी गई प्लेलिस्ट पर दी गई हैं। प्लेलिस्ट आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा, नहीं तो आप चैनल पर जा करके प्लेलिस्ट में वीडियो सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का नाम है class 10th science important question. आप डायरेक्टली यूट्यूब पर भी हमारे वीडियोस को सर्च कर सकते हैं। जैसे आप कोई भी चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जैसे आप अम्ल क्षार एवं लवण उस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं तो ऊपर यूट्यूब पर सर्च करिए अम्ल क्षार एवं लवण बाई Bioaman, हमारा वीडियो आपको मिल जाएगा। तो ऐसे करके आप हमारे ढेर सारे वीडियो सर्च करके अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा सकते हैं, एक अच्छे तरीके से एक नए अंदाज में पढ़ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। चलिए इस वीडियो को शानदार तरीके से शुरू करते हैं। तो हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं? हम लोग पढ़ने वाले हैं अम्ल क्षार <coughs> एवं लवण, acid base and salt. सबसे पहली बात बता दूं, मेरे को खांसी आ रही है तो <coughs> उसमें कोई आपको दिक्कत हो तो माफ करना मुझे, है ना। चलिए, हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है, आसुत जल में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता है। क्वेश्चन है कि आसुत जल में, आसुत जल में H plus ion की, H plus ion की सांद्रता है। आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं 10 की पावर माइनस चार मोल प्रति लीटर, 10 की पावर माइनस छह मोल प्रति लीटर, 10 की पावर माइनस सात मोल प्रति, प्रति लीटर, 10 की पावर जीरो मोल प्रति लीटर। आसुत जल, जल कैसा होता है? न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल होता है ना, तो इसकी कितनी होती है? 10 की पावर माइनस सात मोल पर लीटर इसका राइट आंसर होगा, ये याद रखना। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक घोल में पीएच का मान 4 है तो घोल होगा। एक घोल में पीएच का मान चार है तो घोल होगा। क्वेश्चन है, बताओ। पीएच स्केल बना लेते हैं, ये यहाँ पे है सात, है ना, एक से सात और सात से यहाँ तक है चौदह। सात में क्या होता है? सात में उदासीन होता है। एक से सात तक जो रहता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये कैसा होता है? ये अम्लीय होता है। ये कैसा होता है? तो ये क्षारीय होता है। अब यहां से देखो कितने क्वेश्चन निकालोगे। जल कैसा है? तो जल का पीएच यदि पूछा जाए आपसे, क्वेश्चन भी ऐसे पूछ लिया जाता है, बताओ जल का पीएच बताओ, जल का पीएच मान बताओ। क्वेश्चन है इसमें, है ना, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन है नहीं, क्वेश्चन इसमें है। जल का पीएच कितना होता है? जल उदासीन होता है, ना ही जल एसिडिक होता है। कैसा? ना ही जल एसिडिक होता है, ना ही जल बेस होता है, ना ही जल क्षारीय होता है। जल कैसा होता है? जल न्यूट्रल होता है। जल का पीएच कितना है? सेवन। तो अब क्वेश्चन देखो क्या पूछ रहा है, एक घोल पीएच मान जिसका कितना है? चार है। क्या है? चार है। तो बताओ वो घोल कैसा होगा? वो घोल आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, उदासीन होगा, क्षारीय होगा, आयनिक होगा या अम्लीय होगा। बताइए क्या होगा? बताइए, पीएच स्केल देख लिए अब तो बता ही दोगे। <laughs> बताओ क्या होगा? बिल्कुल सही बोल रहे हो, अम्लीय होगा, एसिडिक होगा। अब पीएच स्केल से एक क्वेश्चन और देखो, यहीं से एक घोल है जिसका पीएच का मान चौदह है तो घोल होगा, बताओ तो घोल होगा, वो घोल कैसा होगा? अम्लीय होगा, क्षारीय होगा, उदासीन होगा या आयनिक होगा? यदि चौदह है, क्या सात से अगर उधर चला गया तो कैसा होगा? वो क्षारीय हो जाएगा। क्लियर है? इस तरह क्वेश्चन पीएच स्केल से आपके पूछे जाते हैं। पीएच का फुल फॉर्म क्या होता है? पीएच, पीएच स्केल की खोज किसने की थी? याद रखना, बताए दे रहा हूं, पीएच स्केल की खोज सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने किया था। क्लियर है? और पीएच का फुल फॉर्म होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन या फिर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। क्या होता है? पावर ऑफ या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। अम्लीय पीएच का मान है, ऐसे क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन घुमाएगा कैसे पीएच से। अम्लीय पीएच का मान है, बताओ, देखो जवाब कैसे है, सात, सात तो है ही नहीं, सात सौ उदासीन है, सात से कम, सात से अधिक या फिर शून्य। अम्लीय पीएच कितना है? सात से अधिक है क्या? सात से कम है या फिर उदासीन है? तो अम्लीय पीएच जो है वो सात से कम है, तो सही जवाब कौन सा होगा? Right is the B answer, सात से कम अम्लीय पीएच होगा। क्लियर है? ये देखो टिक लगाते जाओ, भूल मत जाना। क्लियर है? बहुत ढेर सारे क्वेश्चन ऐसे घुमाएगा आपसे, बहुत घुमाएगा, है ना। <coughs> क्वेश्चन पूछा जाएगा कॉप, अच्छा नियॉन है, नियॉन, नियॉन क्या है बताइए, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है। नियॉन है, बताओ, जो गैसें बल्ब में भरी होती हैं, जो किसी से भी क्रिया नहीं करती, उन गैसों को क्या बोलते हैं? जो क्रिया करती ही नहीं है क्या बोलते हैं? नियॉन है क्षार धातु, उपधातु, अक्रिय गैस या फिर संक्रमण तत्व। नियॉन, नियॉन क्या है? तो नियॉन एक प्रकार की अक्रिय गैस है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में और भी जो अक्रिय गैस है उनके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। एक अक्रिय गैस होती जेनॉन होती ना, तो उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ होती है कि नहीं। फिर अगला क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। <laughs> विरंजक चूर्ण हमेशा बोलते रहते हो ना, बोलते रहते हो कि अरे विरंजक चूर्ण है भाई, ये है वो है, है ना। तो बताओ विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? आपके पास ढेर सारे ऑप्शन दिए गए हैं। N A two C O three dot ten H two O, C A O C L two, N A O H, sodium, ये तो सोडियम आ जाए, हाँ, के टू सी ओ थ्री। विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला क्या है? C A O C L two, ये होगा विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला। ऑप्शन देख लेते हैं, C is the right answer, विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला। एक फॉर्मूला और मैं देख रहा था, धोने का सोडा, धोने का सोडा है, धावन सोडा, धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र, तो इसका फॉर्मूला होगा N A two C O three, N A two C O three dot ten H two O. ये तो राइट आंसर है, लेकिन यहीं पर तीन आपके पास भड़काऊ आंसर भी लिखे रहेंगे जिससे आप समझ नहीं पाए, जैसे आप समझ ही नहीं पाए क्या पूछा जाए क्या पूछा जाएगा, बस ऐसे ही गलत करके चले हैं। जैसे भड़काऊ क्वेश्चन भी <coughs> डाले जाते हैं जिससे आप भ्रमित हो जाएं, है ना। ये क्वेश्चन ऐसे करके डाले जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है, अगर पूछा जाए धवन सोडा, जो धोने वाला सोडा, उसका फॉर्मूला क्या होता है? N A two C O three dot ten H two O, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है, यहीं पे लिख दूं, चलो, जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए बताइए। ऑप्शन दे देता हूं आपको। पहला ऑप्शन है धवन सोडा, धवन सोडा जीवाणु रहित बन जाएगा, हैं? फिर फिटकिरी, फिर बेकिंग सोडा, फिर विरंजक चूर्ण। तो बताइए कि जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए क्या मिलाया जाता है? बताओ, चार ऑप्शन दे दिया, राइट आंसर बताऊं? बताऊं? फिटकिरी मिलाई जाती है, फिटकरी। इसीलिए बाल काटने वाले जो रहते हैं ना, वो फिटकरी लेकर के रखते हैं। अब आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, फिटकरी का फॉर्मूला बताओ, फिटकरी का फॉर्मूला बताओ, के टू एस ओ फोर वाला बताओ फॉर्मूला। नीचे कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे, कसम है सभी को, अगर नहीं बताए ना तो भूल जाओगे ये क्वेश्चन। <laughs> बोले भैया ऐसी कसम दे दिए कि देखो भूलना, अगर आप कोई भी चीज़ों को भूल जाते हो ना तो उसकी टेंशन मत लो, उसकी टेंशन बिल्कुल लो ही मत कि मैं भूल जाता हूँ। ये बेसिक नेचर है, इसे एक्सेप्ट कर लो। तुम्हें बताऊं मैं, जापानीज जो जापान वाले इतने आगे बढ़ गए हैं, वो लोग आज भी एक डायरी बुक पे काम करते हैं, डायरी पे। कैसे? अगर उनको बाजार जाना होता है तो डायरी ऐसे निकालते हैं, उसमें लिख लेते हैं दो किलो आलू, तीन किलो मिर्चा, पाँच किलो धनिया, सौ ग्राम मात्र वो क्या लेना, सौ ग्राम फूल गोभी, दस ग्राम पालक, ऐसे करके लिख लेते हैं। फिर मार्केट जाते हैं, खोलते हैं, लेके चले जाते हैं। तो ये भूलने की आदत हमें है। हमारा ब्रेन जो चीज़ों को रिवाइज नहीं करोगे आप, जो भी चीज़ को, वो चीज़ को वो भुला देगा। इसलिए इस पर ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं कि यार मैं तो बहुत जल्दी भूल जाता हूँ, मेरे को याद ही नहीं होता है। भाई सही तरीके से रिवीजन करो, याद होगा। अगर फिर भी नहीं हो रहा, ध्यान करो, ध्यान करो। ध्यान मतलब बस ऐसे। और पता है ध्यान में क्या करना है? बिल्कुल सिंपल, बहुत आसान। किसी एक चीज़ पर फोकस करो या फिर अपने दिमाग के पीछे वाले दिमाग के हिस्सों को देखने का प्रयास करो, है ना। यदि दिया जल रहा है तो उसको करो, या फिर कोई म्यूजिक चल रही है उस म्यूजिक पर फोकस करो, समझ रहे हो। सबसे सिंपल ध्यान आता है, तुम्हारी नाक चलती रहती, नाक ऐसे खड़े हो, फोकस करो कि तुम्हारी नाक नीचे जा रही, करो सब लोग करो, अभी करो। फिर देखो कि नाक अंदर जा रही है, नाक अंदर भी जा रही है, पेट फूल रहा है, लंग्स फूल रहे हैं, ऐसे करके फील करो इस चीज को, फील करो। चलो करते हैं, करो।
मैं तो बहुत देर तक करने लगता हूँ, है ना। इसलिए क्या होता है पता है, जो आपका दिमाग है ना <coughs> जो आपके थॉट्स हैं ना, वो एक जगह पर कंट्रोल हो जाते हैं ऐसे करके, आपकी एनर्जी कंट्रोल रहती है इससे। और जिस समय आप ये चीज़ें कर रहे हैं, याद करिए कि आपके दिमाग में कौन से थॉट्स आ रहे हैं, ठीक है। जिन थॉट्स को आप भुलाना चाहते हैं उनको स्वीकार कर लीजिए, क्लियर है, उनको स्वीकार कर लीजिए, उनको एक्सेप्ट कर लीजिए। कोई तुमसे बोले कि तू फेल हो जाएगा, तो फेल हो, हो जाने को सुन करके टेंशन मत लो कि अरे मैं फेल हो जाऊंगा, अब रोने लगे हो भाई मैं फेल हो जाऊंगा करने लगे, नहीं यार रो मत। बोला फेल हो जाएगा, बोला आई एक्सेप्टेड, मैं फेल हो जाऊंगा पक्का, अब दोबारा से मत बोलना, बस हो गया, एक्सेप्ट कर लिए फेल हो जाऊंगा तो क्या हुआ, तुम्हारे दिमाग ने बोला हाँ चल ठीक, निकल निकल चल निकल तू हट, निकल गया वो। फिर तुम्हारा दिमाग वो फेल होने के बारे में नहीं सोचेगा, वो पास होने के बारे में सोच रहा है। अगर तुमने नहीं एक्सेप्ट किया तो बोला अबे हट निकल, फिर तुम्हारा दिमाग खोलेगा अबे यार वो तो कह रहा था तू फेल हो जाएगा, यार वो भी कह रहा, तुम्हें मौसा जी भी कह रहे थे। कोई भी चीज़ें उनको एक्सेप्ट कर लो, मान लो गलतियाँ, मान लो कि हाँ मैं नहीं कर सकता, बस फिर करो उसको एक अलग तरीके से। अपनी, अपनी चीज़ों को, अपना लक्ष्य ना किसी को मत बताओ, किसी को नहीं। चुपचाप गंदे वंदे कपड़े पहन के यहाँ चौराहे में घूमते रहो, है ना, पागल की तरह यहाँ वहाँ टहलते रहो, लोग मिले तुमको दौड़ा लो <laughs> बोल तो पगला गया है <laughs> है ना। अपना लक्ष्य किसी को मत बताओ, साइलेंटली वर्क करो, और जिस दिन तुम्हें सफलता मिलेगी ना उस दिन लोग देखेंगे, पूरी दुनिया देखेगी। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है आपसे कि शुद्ध जल का पीएच क्या होता है, तो शुद्ध जल का पीएच कितना होता है, तो शुद्ध जल का पीएच होता है सात। क्या होता है? सात। या तो जल का पीएच या फिर शुद्ध जल का, इसको लिखना चाहें तो लिख लीजिए। क्वेश्चन हमारे पीएच स्केल से ऐसा भी पूछ लिया जाता है कि शुद्ध जल का पीएच, अशुद्ध जल का पीएच, तो भैया जल मतलब जल सात, क्लियर है। जल में नींबू मिला दोगे तो एसिडिक हो जाएगा, फिर वो एसिड के नेचर में आ जाएगा, फिर एसिड में देखना पड़ेगा किस लेवल पे है। अगला क्वेश्चन है, उदासीनी अभिक्रिया होती है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है। उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है? उदासीनी अभिकरण अभिक्रिया जो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है वो ये होती है एसिड और बेस की आपस में क्रिया होती है, तो साल्ट प्लस वाटर बनता है। इसी रिएक्शन को हम लोग बोल देते हैं कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। इसी रिएक्शन को अपन लोग बोल देते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्लियर है? जो उदासीनीकरण अभिक्रिया है, <coughs> ऑप्शन है अम्ल एवं अम्लीय लवण के द्वारा होती है, या फिर क्षार एवं क्षारीय लवण से, अम्ल एवं क्षार में, अम्ल एवं जल में। तो ये क्रिया किसके द्वारा होती है? उदासीनी अभिकरण अभिक्रिया के लिए आपको अम्ल चाहिए और क्षार चाहिए। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है किसमें? अम्ल और क्षार के साथ। ठीक है, अम्ल और क्षार में ये रिएक्शन होती है, ये क्रिया होती है। चलिए, एक क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि बताइए सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन कैसा होता है? सल्फर डाइऑक्साइड SO2 का जलीय विलयन कैसा होता है? तो जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है, सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन हमेशा याद रखना क्षारीय नहीं होता, उदासीन <coughs> नहीं होता, <coughs> सॉरी आयनिक नहीं होता है, वो अम्लीय होता है। SO2 का जो जलीय विलयन होता है, <laughs> एक हमारे क्लास में लड़का था, उसका नाम था शुभम, तो कई बच्चों ने मिल करके उसका नाम रख दिया था SO2, है ना, उसको सोटू सोटू बोलते थे, सोटू सोटू करके उसका SO2 हो गया। वो भाई बहुत पीटता था बच्चों को, ऐसे हाथ मेट दिया करता था <laughs> है ना। एक मेरा दोस्त है, वो एलन में तैयारी कर रहा था, तो वो जब हम लोग यहाँ पे थे एक दिन ऐसे ही डिस्कस हो रहा था, तो ऐसे ही बताने लगा, वो एलन में नीट की तैयारी करने गया, पतला भी था वो, तो बोलता था यार वो जो शुभम था ना, जो SO2 था <laughs> सोटू, बोला वो यार हाथ ऐसे उमेट देता था, और वो बोलता था ऐसे जैसे हाथ उमेटता था, बोलता था और बोलिए और बोलिए, तो ये जब बोले ना बोलिए, तो फिर वो बोले, ये बोले नहीं बोलूँगा नहीं बोलूँगा भैया छोड़ दे मुझको नहीं बोलूँगा, तो फिर वो हाथ ऐसे उमेटन रखता था, बोलता था अभी तो बोलिए, अबे तो बोलिए ना मनिए, अबे तो बोलिए <laughs> है ना। ऐसे करके यार बचपन की कुछ चीज़ें होती हैं, वो चीज़ें हमेशा पूरी ज़िंदगी आपके दिमाग में बैठ जाती हैं। चलिए।
C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम क्या है? C A O C L two यौगिक को किस नाम से बुलाते हैं? अभी मैंने बताया था इसको, बताइए। C A, C A O C L two का बताइए, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर पूछ लिया जाए, आपसे पूछा जाता है बताओ इनमें से कौन सा प्रबल क्षारक है, है ना, प्रबल क्षारक। तो अगर प्रबल क्षारक की बात आए तो आपको कहीं पर एन ए ओ एच या फिर के ओ एच दिख जाए, ठीक है, एन ए ओ एच और आपको यदि <coughs> के ओ एच दिख जाए तो आप इन्हीं पर क्लिक कर देना, आप इन्हीं पर टच कर देना, क्योंकि ये प्रबल क्षारक होते हैं। क्या होते हैं? तो सर यही प्रबल क्षारक आपके होते हैं। क्वेश्चन शुद्ध जल का पेज ऐसे करके ढेर सारे पूछे हैं। प्रबल जल का क्षारक यदि बात की जाए तो भैया याद रखना यही होता है, एन ए ओ एच और के ओ एच ऑप्शन मिल जाए टिक कर देना बिना किसी परेशानी के, है ना। धोने के सोडे के दो उपयोग, जल की स्थायी कठोरता को हटाने में और कांच, साबुन एवं कागज उद्योगों में। बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा, ओ भाई बताओ बेकिंग सोडा, ये तो याद है भाई, N A H C O three. Baking soda का फॉर्मूला क्या होता है? N A H C O three, N A H C O three, ये होता है बेकिंग सोडा। <coughs> क्लियर है? तो आज की वीडियो यहीं तक। इसमें आप अभिक्रिया वगैरह, acid base and salt के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, और जैसे कोई यौगिक, कोई मतलब कि रिएक्शन है, मिक्स करके क्या बना लीजिए, संतुलित करने, ये चीज़ आप पढ़ लीजिएगा, इससे बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी नहीं समझ आ रहा उसको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि हमें बदला नहीं बदलाव चाहिए। Wish you all the best, thank you.